Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग आईएएस प्री 2020 जो कि 4 अक्टूबर को हुआ था और GPSC पीआई प्री 2021 जो कि 3 जनवरी को हुआ है, दोनों में आधुनिक भारत यानी अर्वाचीन भारत के प्रश्न का तुलना करेंगे और दोनों के व्याख्यात्मक हल का प्रयास करेंगे आपके सामने। जिस तरह से आप पिछले लेक्चर में देखे कि प्राचीन भारत के कैसे क्वेश्चन चैप्टर टू चैप्टर आए थे दोनों जगह, और दोनों में अंतर क्या था कि अगर हम थोड़ा सा लेवल ऊपर बढ़ा करके आईएएस के स्तर का तैयार कर लें तो पीआई में बड़ा ही बेसिक प्रश्न था। आज हम लोग देखें कि अर्वाचीन भारत में कैसा रहता है। तो चलिए दोस्तों, आपका समय नहीं बिगाड़ते हैं और शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक फिर से फॉर्मेलिटी बस इसको स्पीड से कर देंगे, क्योंकि हो सकता है कि आज कुछ फिर नए व्यूअर हों <clears throat> तो उनको एक आइडिया लग जाए। तो पीआई के 3 जनवरी को जो प्रीलिम्स का एग्जाम हुआ था उसमें सेक्शन वाइज किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछे गए, तो इतिहास से 300 में 42 प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें प्राचीन भारत 19 था। चूंकि पीआई में मध्यकालीन सिलेबस में भी नहीं है इसलिए मध्यकालीन नहीं था। अर्वाचीन भारत 15 था। इसका मतलब कि अर्वाचीन और प्राचीन के बीच GPSC में संघर्ष रहता है, दोनों लगभग बराबर होता है। और गुजरात का इतिहास 8 था। ठीक उसी प्रकार सांस्कृतिक वारसों में 37 क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें भारत का सांस्कृतिक वारसो बहुत कम था, केवल 6 प्रश्न थे, और उसके सामने गुजरात का सांस्कृतिक वारसो बहुत ज़्यादा था, 31 क्वेश्चन थे। भारतीय राज व्यवस्था और बंधारण से 39 प्रश्न पूछा गया था, जिसमें बंधारण से अकेले जो है 33 था, पंचायती राज 5 था। इस बार सामाजिक न्याय टॉपिक से प्रश्न नहीं लिया है और अंतर्राष्ट्रीय संबंध 1 था।
इसी प्रकार दोस्तों गणित और रीजनिंग से 40 सवाल हैं, जिसमें 28 गणित है और 12 रीजनिंग है। यानी ये चार टॉपिक पर भी आपका कमांड बढ़िया हो तो भी आप हमेशा रेस में रहेंगे। अब आइए अर्थव्यवस्था, नो डाउट बेहतरीन था 48, लेकिन उसमें से भारतीय अर्थव्यवस्था के ट्रेडिशनल सवाल ज़्यादा थे, 36 अकेला परंपरागत सवाल था और 6 करंट का क्वेश्चन था। इसी प्रकार गुजरात के परंपरागत से 3 था और उसके करंट से भी 3 था। अब आइए भूगोल, भौतिक भूगोल से 11 प्रश्न पूछे गए थे, विश्व के भूगोल से एक प्रश्न पूछा गया है और भारत के भूगोल से जो है 19 प्रश्न पूछा गया है। यानी यहाँ भी जैसे प्राचीन भारत और अर्वाचीन के बीच संघर्ष है कि दोनों हैं, वैसे ही यहाँ भौतिक और अर्वाचीन ये भारत के बीच भी भूगोल में संघर्ष है। दोनों में लगभग पाँच छः क्वेश्चन का अंतर है, लेकिन पूछे दोनों से जा रहे हैं। और गुजरात के भूगोल से 8। विज्ञान और टेक्नोलॉजी 38 रहा। अगर सामान्य विज्ञान को देखें, जो कि विज्ञान टेक्नोलॉजी में नहीं पहले पूछता था, धीरे धीरे प्रश्नों की प्रकृति बढ़ रही है, 10 है। विज्ञान और टेक्नोलॉजी परंपरागत 23 है, अब विज्ञान और टेक्नोलॉजी करंट 5। और इन सबों को मिला करके अब जो बच गया करंट, इसमें जो समाहित है वो बता दिए, जो केवल करंट इस सब्जेक्ट से लगता हुआ नहीं है वो 17 था, जिसमें भारत से 14, विश्व से 2 और गुजरात से 1 था। दोस्तों इसको फिर से रिवाइंड करके गिनिए, 17 क्वेश्चन करंट, 5 विज्ञान और टेक्नोलॉजी का करंट 22, सामान्य विज्ञान में 2 24, गुजरात में ये भूगोल में मान लीजिए 5 29, गुजरात का करंट 3 32, भारतीय अर्थव्यवस्था में करंट 6 38, और इस पूरे में एक अंतर्राष्ट्रीय संबंध उनचालीस, अब 5 क्वेश्चन मान लीजिए पॉलिटी में हो जाए, 45 क्वेश्चन करंट से है, तो अड़तीस बयालीस प्रश्न इतिहास से भी है। कहाँ से कमजोर है उसके सामने? या चलिए आपको लगेगा इतिहास, तो मैं कह रहा हूं कि 37 प्रश्न सांस्कृतिक वारसों से भी है, 40 प्रश्न मैथ से भी है, तो नो डाउट पढ़िए करंट, मना नहीं करते हैं, हम भी पढ़ाते हैं करंट, ऐसा थोड़े कि नहीं पढ़ाते हैं। लेकिन अगर आप इतना मोटा मैगजीन हर महीने 200 पन्ने का मैगजीन 10 महीने 12 महीने पढ़ते हैं 2400 पन्ना, तब एक करंट पूरा होता है, तो फिर 2400 पन्ने का पॉलिटी क्यों नहीं पढ़ते हैं? प्रश्न तो बराबर ही आ रहा है। तो फिर 2400 पन्ने का गणित क्यों नहीं बनाते हैं? 2400 पन्ने का इतिहास क्यों नहीं पढ़ते हैं? बस यही चीज ध्यान रखना है कि काम का क्या है ये मालूम नहीं है लोगों को। हर महीना केवल पन्ना भरना है जिससे कि आप पस्त हो जाएं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब ये थोड़ा रुक कर बताएंगे क्योंकि आज हम एनालिसिस करने जा रहे हैं अर्वाचीन भारत से विभिन्न परीक्षाओं में कितने प्रश्न पूछे गए। मेरा बेस ईयर 17 है और चूंकि 21 में एक एग्जाम हो गया पीआई, तो यहां तक रहेगा। आईएस में <clears throat> 100 प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स में 2 मार्क का एक क्वेश्चन होता है। अगर आपसे गलती हो गई तो नेगेटिव 1/3 यानी 0.67 मार्क। 17 में अर्वाचीन भारत से 7 प्रश्न था, 18 में 14 था, 19 में 6 था और इस बार 9 था। GPSC के हिसाब से बराबर ही है क्योंकि वहां 2 मार्क का एक प्रश्न है तो 18 क्वेश्चन हो गया, देख रहे हैं ना। तो रेशियो दोनों जगह इतिहास का बराबर ही है, लेकिन चूंकि वहां 100 ही प्रश्न है इसलिए पता नहीं चलता है। GPSC क्लास 1-2 में 400 मार्क के प्रश्न हैं, 17 में 11 क्वेश्चन अर्वाचीन भारत से पूछा, 18-19 में 17-17 पूछा, यानी इससे लग रहा है कि 17 के आसपास ये लोग क्लास 1-2 में अब मन बनाए हैं कि इसके बराबर रहना है। पीआई में 2017 में 13 पूछा था, 18 में 18 पूछा और 21 में 15 पूछा, यानी 15 के आसपास पीआई में भी अर्वाचीन भारत के क्वेश्चन रहेंगे। DySO का 2 एग्जाम हुआ है, दोनों में 10 और 9, बहुत बेहतरीन कहा जाए दोस्तों, 200 प्रश्न में 10 और 9, क्योंकि 8-8 टॉपिक है तो इसलिए बहुत बढ़िया रेशियो है। और STI के एक में 11, यानी DySO STI में अर्वाचीन भारत लगभग 10-11 क्वेश्चन रहेगा, 8-9 क्वेश्चन प्राचीन भारत था। कुल मिलाकर के 20 प्रश्न जो है, 20 से 22 क्वेश्चन STI DySO में इतिहास से रहेगा, इसलिए कि बाकी फिर गुजरात का इतिहास भी जोड़िएगा तो 25-26 हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने ये किया। अब हम लोग एक एक करके क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर इस बार हमने एक नया प्रक्रिया अपनाया है, क्योंकि मॉडर्न में चैप्टर टू चैप्टर मिलाना कठिन होता है, तो उससे कोरिलेशन उस भाग से मिलाए हैं। तो देखिए पीआई प्री में जो पेपर है 80वां क्वेश्चन, मेरे पास जो जी ग्रुप था उसका 80वां क्वेश्चन। બાલ લગ્ન અને ફરજિયાત વિધવા પણાનો વિરોધ કરવા માટે નીચેના પૈકી કોને અઢારસો પચાસીમાં મુંબઈ ખાતે સેવા સદનની સ્થાપના કરી? वो हो गया जी में तो बहराम जी हो ही गया। ए है question Behram ji M Malabari, B R G Bhandarkar, C Shivnarayan Agnihotri, D B K Jayakar. अब इसकी व्याख्या देखिए जो हमने तैयार किया है वो, और उसके साथ साथ ये क्वेश्चन UPSC के इस साल के एक प्रश्न से कोरिलेटेड है, वो दिखाते हैं। तो देखिए, બહેરામજી મેખનાજી માલબારીનો જન્મ અઢાર મે અઢારસો ત્રેપનમાં બરોડામાં થયો હતો। અઢારસો ચોરાસીમાં માલબારીએ ઇન્ફેન્ટ મેરેજ એન્ડ ઇન્ફોર્સ્ડ વિડોહુડ નામનું પત્ર રજૂ કરી બાલ વિવાહને સામાજિક બુરાઈ સમાપ્ત કરવા માટે વિધાનસભા પાસે માંગ કરી। विधानसभा को चिट्ठी लिखी बाल विवाह समाप्त किया जाए અને વિધવા પુનઃ વિવાહને રોકવા પર હિન્દુ ધર્મની ટીકા કરી कि विधवा पुनः विवाह को जो उस हिंदू धर्म में रोक है उस पर ये टीका किए थे। ये भी प्रश्न आ सकता है। અઢારસો પચાસીમાં રૂખમાબાઈને પતિ પાસે પાછા જવા અથવા જેલ જવાના આદેશના વિરુદ્ધ માલબારીએ સંપાદકી લખ્યું। यही रुखमाबाई का क्वेश्चन UPSC में है, अभी देखते हैं। અઢારસો પચાસીમાં આમને બાલ વિવાહ અને ફરજિયાત વિધવા વિવાહના વિરોધ માટે મુંબઈમાં સેવા સદનની સ્થાપના કરી। પરંતુ જો માલબારી એક સંગઠનના રૂપમાં ભારતીય રાષ્ટ્રીય કોંગ્રેસથી दूर રહ્યા, यानी इनका सेवा सदन तो कभी भी कांग्रेस के साथ सहयोग नहीं किया, પરંતુ અઢારસો પચાસીમાં તેમને મુંબઈમાં ભારતીય રાષ્ટ્રીય કોંગ્રેસમાં ભાગ લીધો। 1885 में जो कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस सम्मेलन में ये व्यक्तिगत रूप से उसमें भाग लिए थे। દાદા ભાઈ નવરોજીની સાથે તેમનો ઘનિષ્ઠ સંબંધ હતો। ये है बहराम जी मालबार जी के बारे में एक छोटा सा उनका परिचय। अब रुखमाबाई केस देखिए कैसे।
आईएएस प्री में पूछा था, दोनों एक दूसरे से कोरिलेटेड है। भारतीय इतिहास के संदर्भ में 1824 का रखमाबाई मुकदमा किस पर केंद्रित था? पहला, महिलाओं का शिक्षा पाने का अधिकार, दूसरा, सहमति की आयु, तीसरा, दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यस्थापन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी एक और तीन और डी एक दो तीन। तो महिलाओं का शिक्षा पाने वाला वो नहीं है बिल, अभी बताते हैं उनका जो विरोध था। आंसर है दो और तीन बी। देखिए पूरा व्याख्या किए थे उसमें। रखमाबाई का जन्म जनार्दन पांडुरंग एवं जयंती बाई के घर में एक मराठी परिवार में हुआ था। जब वह दो वर्ष की थी तब उनके पिता का निधन हो गया और उनकी मां ने छह वर्ष बाद बंबई के चिकित्सक और सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर सखाराम अर्जुन से विवाह कर लिया। दो वर्ष के बाद रखमाबाई का विवाह उनके सौतेले पिता के चचेरे भाई दादाजी भीखाजी से हो गया। विवाह के छह माह बाद भीखाजी ने गर्भाधान संस्कार की अनुमति मांगी, सोलह संस्कार में पहला, जिसे डॉक्टर सखाराम अर्जुन ने अस्वीकार कर दिया। मार्च अठारह सौ चौरासी में भीकाजी ने अपने वकील चाक और वॉकर के माध्यम से सखाराम को कानूनी नोटिस भेजा। सखाराम ने वकील पाइने और गिलबर्ट के माध्यम से इसे अस्वीकार किया और अठारह सौ पचासी में भीखाजी वर्सेस रखमाबाई केस में दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यस्थापन का मामला बना। देख रहे हैं कितना डिटेल्स आपको बता रहे हैं। न्यायमूर्ति रॉबर्ट हिल पिनहेई ने रखमाबाई को कम उम्र का होने के कारण भीकाजी के विरुद्ध फैसला दिया। अठारह सौ छियासी में यह मामला पुनः विचार के लिए लाया गया। चार मार्च अठारह सौ सतासी को न्यायमूर्ति फरनान ने हिंदू कानून की व्याख्या का उपयोग करते हुए रखमाबाई को अपने पति के साथ रहने या छह माह के कैद का सामना करने का आदेश दिया। रखमाबाई ने कारावास स्वीकार करने पर बल दिया, बोली मैं नहीं जाऊंगी। अंततः अठारह सौ इक्यानवे में एज ऑफ कंसेंट पारित हुआ, जिसमें ब्रिटिश भारत में सहमति की उम्र 10 से 12 वर्ष कर दी गई। जरा कोई भी किताब या दिल्ली का कोई भी नोट्स अगर ये क्लेम कर दे कि हम ये चीज को दिए थे तो मान जाएंगे। काकोरी षड्यंत्र सबके किताब से आता है।
और यहाँ जो लोग दिल्ली के किताब का ट्रांसलेशन करके मन गर्व से बोलते हैं कि हमने इसका गुजराती किया है, अरे हमारे बिहार में कहा जाता है बड़बड़ घोड़ी भांसल जाए, निलगिद्दी कहे कितना पानी। बड़ा बड़ा घोड़ी जो है, जो वहाँ बैठ के पेपर निकाल रहा है, मतलब जो बैठ करके बुक निकाल रहा है UPSC सिलेबस देख के, उससे सवाले नहीं फंस रहा है, तुम अनुवाद करके यहाँ ताकतवर बन रहे हो। जरा इसको सोचिएगा। इसीलिए हमारे यहाँ कहा गया है कि बकरी छकड़ी से हल नहीं चलता है। तो दिक्कत यहाँ यही है कि बकरी जो है वो हल चलाने का प्रयास कर रहा है और लड़के को गाइड करने का प्रयास कर रहा है। मैं हमेशा विरोध करता रहूँगा, चाहे मेरे विरोध में पूरे लोग लग जाएं, क्योंकि वो बच्चों का कैरियर बर्बाद कर रहे हैं। जितना कितनों को मैंने पढ़ाया जिसका कि एक परीक्षा नहीं क्लियर हो रहा है, वो सब आज बड़ा बड़ा टीचर बना हुआ है। ये मत सोचिएगा कि हम केवल बाहरियों के लिए बोलते हैं। मुझे दुख है कि वो पढ़ा पढ़ा होता तो आज कहीं ना कहीं जॉब में होता है। मेरा वो क्या ले रहा है बेचारा, ये बताइए। लेकिन आज हमारी स्थिति इसीलिए खराब हुई है कि बस यही चीज़ है कि हम बिना अध्ययन के टीचर बन गए और चार प्रश्न लड़ा, ये मेरे किताब से आया। वहाँ जो लोग जीवन भर M A, M Phil, P H D इतिहास में करके बैठा है, प्लस ऑप्शनल लेके I S दिया है, नहीं हुआ उसके बाद वो पढ़ाने आया है। फिलॉसफी से जो है एम ए, एम फिल किया है, उसके बाद नहीं हुआ तो एथिक्स पढ़ा रहा है, साइकोलॉजी से किया तब वो एथिक्स पढ़ा रहा है। यहाँ दो परीक्षा देते एथिक्स आ जाता है लोग को, या इंजीनियर को एथिक्स आ जाता है, डॉक्टर को एथिक्स समझ में आ जाता है, एम फिल वाला बेचारा कुछ नहीं आता है। क्या करिएगा, बस यही है कि दो परीक्षा जो ये दौड़ अंधा हुआ है ना आज के डेट में कि सेलेक्टेड से बात करना है, वही मामला गड़बड़ाया है। आज दिल्ली के भी टीचर इस चीज़ को पछता रहे होंगे। मैं हमेशा विरोध करता था कि वो सेलेक्टेड है बट वो आपसे ज़्यादा जानकार नहीं है, आप उसको क्यों खड़ा करते हैं आकर के कि लोग पढ़ाओ। अभी उसको अनुभव आना कम बाकी है। वो जैक ऑफ ऑल ट्रेड है, मास्टर नॉट है, बट अपने विषय में मास्टर आप हैं, आप उसके सामने दूसरे विषय में नहीं होंगे, इसलिए वो थोड़ा थोड़ा सब जानता था और पास हो गया। लेकिन आज क्या है, उससे हम हाउ टू राइट सीख रहे हैं, उससे हम ये, और अगर मैं ये सत्य बात बोलता हूँ तो जो लोग उस फील्ड से हैं उनको बुरा लगता है, तो क्या करें, लगने दिया जाए। जो बुरा लगे और बात अगर सत्य हो तो उसको कहने में कोई दिक्कत तो है ही नहीं। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जो भी लोग ये कहते हैं कि दिल्ली के इस किताब को हमने अनुवाद किया है, उनसे उसी किताब से मिला लीजिए कि रुखमाबाई है कि नहीं उसमें है तो ठीक, आ नहीं है तो मेरा ये वाला स्लोगन बार बार बोलिए कि बड़बड़ घोड़ी भांसल जाए, निलगिद्दी कहे कितना पानी। चलिए अब आगे देखते हैं।
पीआई का अगला सवाल, નીચેના પૈકી કઈ ક્રાંતિકારી સંસ્થા દ્વારા કાકોરી ટ્રેન કાવતરાનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું? वो हललोम तो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन है, हो ही जाएगा। गदर पक्ष, Hindustan Republican Association, Hindustan Socialist Republican Association और अनुशीलन समिति। ये प्रश्न अगर पिछले 17 से GPSC के प्रश्नों को आप देख रहे होंगे तो मेरा सलाह है कि स्पेशली क्रांतिकारी वाले भाग को डिटेल्स पढ़िए, वहां से क्वेश्चन आता ही आता है। और मतलब बिपिन चंद्रा जी भी जैसे लेखक भी उनको इग्नोर नहीं किए हैं, क्योंकि मेरा भी यही मानना है कि आज़ादी के आंदोलन में अकेले किसी एक व्यक्ति की भूमिका नहीं हो सकती है। हाँ, उनकी भूमिका अधिक हो सकती है। तो ये जो क्रांतिकारी थे जो अपना जान न्यौछावर कर दिए, तो उसके बाद जो लोगों में राष्ट्रवाद फैला, आप उसको नकार भी नहीं सकते हैं। तो क्या देख रहे हैं कि इनकी भूमिका को अगर आप नकारते हैं तो GPSC UPSC आपको भी नकारेगा। लेकिन तबीयत से डिटेल्स पढ़िए इनको, फिर आधा अधूरा मत पढ़िए। तो चलिए जरा इसकी व्याख्या देखें। 3 अक्टूबर 1924 से सचिंद्रनाथ सान्यालની અધ્યક્ષતામાં સંયુક્ત પ્રાંતના यानी उत्तर प्रદેશ में કાનપુરમાં हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएશનની સ્થાપના થઈ। यानी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना संयुक्त प्रांत के कानपुर में हुई। આ સંમેલનમાં રામપ્રસાદ બિસ્મિલ પણ સામેલ હતા। આનો ઉદ્દેશ્ય સશસ્ત્ર ક્રાંતિના માધ્યમથી ઔપનિવેશિક સત્તાને ઉજાડવાનો તેમજ એક સંઘીય ગણતંત્ર સંયુક્ત રાજ્ય ભારતની સ્થાપના કરવાનો। यानी कि अगर आज़ादी हमको इन क्रांतिकारियों के नेतृत्व में मिली होती, इसलिए कह रहा है पढ़ने के लिए कि अगर कांग्रेस के नेतृत्व में मिली तो हमको ये राज्य व्यवस्था मिला, इनके नेतृत्व में मिली होती तो कैसा होता भारत। इमेजिन करिए, अगर सुभाष बाबू के नेतृत्व में मिली होती तो भारत कैसा होता, तो इनके नेतृत्व में अगर मिली होती तो हम अभी जो इनका सपना था भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ नहीं होते, भारत अर्थात इंडिया यूनाइटेड स्टेट्स होते। यानी इनको यूएसए, यूएई, यूके कोई खराब नहीं है, अरे व्यवस्था वहां चल रहा है कि नहीं चल रहा है, या यूएसएसआर वाला जो सिस्टम है कि राज्यों को अधिक स्वतंत्रता दिया जाए, इनको उस पे भरोसा था। स्टेट को ज्यादा से ज्यादा जो है स्वायत्तता दिया जाए, इनको इस पे भरोसा था। पढ़ने समय जरा पढ़िए तो हिस्ट्री को कोरिलेट करिए, फैक्ट्स केवल मत रटिए दोस्तों। आइए 1924 थी 25 સુધી હિન્દુસ્તાન રિપબ્લિકન એસોસિએશનમાં ભગતસિંહ, સુખદેવ થાપર, ચંદ્રશેખર આઝાદ જોડાઈ ગયા. 9 અગસ્ટ 1925માં આ સંસ્થાનના સભ્યોએ કા-, કાકોરીના એટ ડાઉન ટ્રેનને રોકી લીધા અને રેલ વિભાગની તિજોરી લૂંટી લીધી. ये एट डाउन ट्रेन हमारे यहाँ से ही चलती है, सेवन अप और एट डाउन। सियालदह, अब तो उसका घटा दिया रेंज, बहुत स्लो ट्रेन हो गई है, नहीं तो सियालदह दिल्ली एक्सप्रेस। 9 થી 10 સપ્ટેમ્બર 1988 દિલ્હી ફિરોઝ શાહ કોટલા મેદાનમાં ઉત્તર ભારતના યુવા ક્રાંતિકારીઓની એક बैठक थी। ये हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का काम हो गया। अब उसके बाद फिर देखिए इसी संस्था का नाम कैसे बदलेंगे। युवा क्रांतिकारियों ने सामूहिक नेतृत्व ने સમાજવાદની સ્વાયત્તતા કરવા માટે એક લક્ષ્ય નક્કી કર્યું। यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ इंडिया के बाद अब इन युवा क्रांतिकारियों को लगा कि कलेक्टिव लीडरशिप होना चाहिए, कोई एक आदमी के हाथ में लीडरशिप नहीं होना चाहिए। तो कलेक्टिव निर्णय परिपक्व निर्णय होता है और उससे हम कोई बड़ी बात जो है, बड़ा अच्छा काम कर सकते हैं। और प्लस इसमें समाजवाद हमारे देश में होना चाहिए। ये लोग सोशलिज्म से प्रभावित थे। આમાં સંગઠનનું નામ બદલીને હિન્દુસ્તાન સોશિયલિસ્ટ રિપબ્લિક એસોસિએશન રાખ્યું। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के आगे सोशलिस्ट वर्ड यूज कर किए और इससे इनको लगा कि समाजवाद करने से जो भारत के गरीब तबके के लोग हैं, मजदूर लोग हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ेंगे, इनको ऐसा लगा था। आइए अब आगे इससे मिलता हुआ सवाल, चूंकि यहां 15 है और वहां 9 है तो 6 सवाल तो नहीं ही मैच करेगा ना। अब आइए पीआई में चौरासीवां क्वेश्चन, સુભાષચંદ્ર બોઝ વિશે નીચેના પૈકી કયા વિધાનો સાચા છે? તેઓના રાજકીય ગુરુ સી આર દાસ હતા. તેઓએ ઓગણીસો ઉનચાલીસમાં કોંગ્રેસ પ્રમુખ માટેના ગાંધીજીના પ્રતિનિધિ પટ્ટાભી સીતારમૈયાને હરાવ્યા. તેઓને સ્લોગન ચલો દિલ્હી હતું. રવિન્દ્રનાથ ટેગોરે તેઓને દેશનાયક તરીકે નવાજ્યા હતા. એ એક બે ત્રણ ચાર, બી ફક્ત બે અને ત્રણ, સી ફક્ત એક બે ત્રણ, ડી ફક્ત એક ત્રણ અને ચાર. तो चारों ही स्टेटमेंट सही है। गांधी जी को भी उतना ही डिटेल्स पढ़िए इस सिलेबस में, सुभाष चंद्र बोस को भी कम वेटेज नहीं दीजिए, उतना ही डिटेल्स पढ़िए, सरदार पटेल को भी उतना ही डिटेल्स पढ़िए और क्रांतिकारियों को भी उतना ही डिटेल्स पढ़िए, तब जाकर के आपका फ्रीडम मूवमेंट ओके होगा, ये ध्यान रखिएगा। अब आइए इसकी व्याख्या। 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे।
સુભાષચંદ્રનો જન્મ થયો હતો, જેમને નેતાજી કહેવામાં આવે છે. તેઓ ચિતરંજન દાસથી પ્રભાવિત થયા અને તેમને પોતાનું ગુરુ માન્યા। कैसे ये गांधी जी के साथ जा पाएंगे, जरा सोच के देखिएगा। चितरंजन दास कांग्रेस खिलाफत स्वराजवादी दल में चले गए थे, गांधी के पार्टी से विरोध करके निकल गए थे, इस्तीफा दे दिए थे। ये उनको गुरु मानते हैं तो टकराहट तो होगी ना दोनों के सिद्धांतों में। बस यही चीज है जानने का, क्या कारण था। और सिद्धांत का टकराहट दोस्तों ये देशद्रोह नहीं होता है। आपके विचार और मेरे विचार नहीं मिल सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूं कि इस लोकतंत्र में मैं स्लोगन देता हूं, हालांकि ये सरकार का स्लोगन है, 94 में सरकार देती थी कि लोकतंत्र में आइए हम इस बात पे सहमत हो जाएं, इस बात पे सहमत हो जाएं कि एक दूसरे से असहमत हैं, इस पे तो सहमति है। तो हमारे और आपके विचार अलग हो सकते हैं, क्या दिक्कत है इसमें? तो विचारधारा अलग था, बट सबका गोल होना चाहिए देशभक्ति, देश का विकास, सबका गोल होना चाहिए। अगर उस समय देख लीजिए क्रांतिकारी थे तो उनका गोल था देश आजाद कराना, उनका लक्ष्य अलग था, ये सॉरी उनका रास्ता अलग था बट लक्ष्य की था। गांधी थे, उनका मार्ग अलग था बट गोल उनका भी क्या था, देश आजाद कराना। सुभाष बाबू थे, क्या था उनका गोल, देश आजाद कराना, यानी देश को मजबूत करना। और पटेल साहब आफ्टर फ्रीडम देश को अगर एक नहीं किए होते तो देश कमजोर हो जाता, उनका भी गोल वही था लास्टली। इसलिए हम इनको ठीक से पढ़ेंगे। अंबेडकर साहब इसलिए ही पढ़ना है कि आप अगर किसी भी देश को मजबूत देखना चाहते हैं तो उसमें एक बड़े तबके को अस्पृश्य बना के, उनको समाज से काट करके अलग रख करके आप देश नहीं मजबूत बना सकते हैं। हमारे देश में हिमा दास की भी आवश्यकता है, नहीं तो गोल्ड उस बार कौन लेता। सबका होना जरूरी है, तब जाकर के जो है हम फाइट कर पाएंगे। तो क्या देख रहे हैं, सबको एक समान व्यवहार मिलेगा तब ये देश विकसित होगा। तो क्या देख रहे हैं, इसलिए सिलेबस में अंबेडकर साहब को भी रखा गया है कि सोशल रिफॉर्म भी देश में उतना ही जरूरी है। आंख मूंद लेंगे ना शुतुरमुर्ग के तरह तो आंधी नहीं खत्म हो जाएगा दोस्तों। आंधी आने पे शुतुरमुर्ग आंख मूंद लेता है कि हमको कुछ नहीं होगा। नहीं दोस्तों, जो बात समाज में चल रहा है, अगर कोई वर्ग नाराज है उससे संवाद करना होगा दोस्तों, नहीं तो नहीं आप जो है सरवाइव कर पाएंगे। तो इसलिए अंबेडकर साहब भी जो कहे हैं उस पर भी अपने को बातचीत करनी होगी और समय समय पर उस पर जो है रिफॉर्म करना पड़ेगा। तो क्या देख रहे हैं, इसलिए जो है यहाँ आगे ઓગણીસો ઉનચાલીસમાં તેમને ત્રિપુરા કોંગ્રેસના અધિવેશનમાં ગાંધીજીના પ્રતિનિધિ પટ્ટાભી સીતારમૈયાને પરાજિત કર્યા। इंडियन नेशनल आर्मी ने तेमने, कल पूछ दे कि चलो दिल्ली किसको कहे थे, हमको आपको, हमको आपको कहे थे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो दिल्ली इंडियन नेशनल आर्मी ने तेमने दिल्ली चलो ना युद्ध नारो આપ્યો और रविन्द्रनाथ टैगोरे सुभाष चंद्र बोसे ने देश नायक कहियो। यहां से भी छह प्रश्न नहीं मिलेगा, नहीं था। अब आइए जो पीआई का सबसे आसान सवाल था और ये गुजरात के सबके किताब से है, कोई इसमें बड़ी बात नहीं, नहीं मेरे में से लड़ गया है। સાબરમતીથી દાંડી સુધીની દાંડી કૂચ કેટલા દિવસ માટે થઈ? 20, 22, 24, 30। सब बहुत आसान, सब जानता है कि 24 दिन के लिए हुई। દાંડી કૂચ 12 માર્ચ 1930 થી 5 એપ્રિલ 1930 સુધી ચાલ્યું, જેનો સમયગાળો 24 દિવસનો છે। ગાંધીજી 78 સ્વયંસેવકોની સાથે આ યાત્રાની શરૂઆત કરી। 6 અપ્રિલ 1930 સવારે 6:30 વાગે ગાંધીજીએ મીઠાનો કાયદો તોડ્યો। अब इस पर आईएएस में सवाल आया है और इस पार्ट से पीआई में दो सवाल है, अभी एक और आगे देखेंगे। और यहां आईएएस में देखिए क्या है, इस बार जो पूछा, गांधी इरविन समझौते में निम्न में क्या सम्मिलित थे? उसी समय सविनय कानून भंग के समय का ही घटना है। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए कांग्रेस को आमंत्रित करना, असहयोग आंदोलन के संबंध में जारी किए गए अध्यादेशों को वापस लेना, पुलिस की ज्यादतियों की जांच करने के लिए गांधी जी के सुझाव की स्वीकृति। सिर्फ चौथा, केवल उन्हीं कैदियों की रिहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं था। केवल तीसरा ही अंग्रेज नहीं मानेगा। पुलिस ज्यादती अंग्रेज अपना ही पुलिस पर कोई कहेगा तो केवल 1, 2 और 4 हुआ। देखिए इसकी व्याख्या। 5 मार्च 1931 को एक समझौते पर हस्ताक्षर हुआ जिसे गांधी इरविन समझौता कहा गया। इस समझौते की शर्तें इस प्रकार थी। कांग्रेस और उसके कार्यकर्ताओं की जब्त संपत्ति वापस की जाए, सरकार द्वारा सभी अध्यादेशों एवं पूर्ण अभियोगों के मामले को वापस लिया जाए, हिंसात्मक कार्यों में लिप्त अभियुक्तों के अतिरिक्त सभी राजनीतिक कैदियों को मुक्त किया जाए, अफीम, शराब एवं विदेशी वस्त्र की दुकानों पर शांतिपूर्ण ढंग से धरने की अनुमति दी जाए, समुद्र के किनारे बसने वाले लोगों को नमक बनाने और उसे एकत्रित करने की छूट दी जाए। गांधी जी ने कांग्रेस की ओर से क्या-क्या शर्तें स्वीकारी, उसके एवज में सविनय आंदोलन स्थगित कर दिया गया। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के प्रतिनिधि भाग लेंगे। ऐसे मॉडर्न इंडिया पढ़ा जाता है दोस्तों। पुलिस की ज्यादतियों के खिलाफ निष्पक्ष न्यायिक जांच की मांग वापस ले ली जाएगी। देख रहे हैं ना, जो गांधी स्वीकार किए वहां उसको कह रहा है कि उस समझौते में था। <coughs> नमक कानून उन्मूलन की मांग एवं बहिष्कार की मांग को वापस ले लिया जाएगा। ये आपका UPSC का क्वेश्चन था। जो यहां तक पढ़ेगा वो दांडी यात्रा का कहानी पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा? इसलिए हम रोज हैं कि आईएएस तक का सफर, एवरेस्ट पर जा रहे हैं तो रास्ते में आने वाले जिसका सिलेबस मिल रहा है, ये नहीं कहेंगे कि एसएससी हो जाएगा, रास्ते में आने वाले जो भी छोटे-छोटे शिखर हैं उसको पार करके ही आप एवरेस्ट पहुंच रहे हैं। इसलिए एक बार ताकत लगा दीजिए बढ़िया से समय लेके। हम कभी भी नज़दीक परीक्षा के पक्ष में नहीं होते हैं। जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं वो तो इस बार का एग्जाम दीजिए, जो नए हैं वो 22 को टारगेट करके अभी से पढ़ना शुरू करिए। हम बहुत ही व्यवहारिक आदमी हैं, आपको नहीं कभी भी फंसने वाला सलाह देंगे। अगर पीआई में नए लोग 60 नहीं जा पा रहे हैं तो एक बार सोच करके देखिएगा कि माथा ही मारिएगा न जाके वहाँ। यहाँ 300 में 60 गए हैं तो वहाँ 400 में आप 90 जा रहे हैं, तो आप ये 3 महीने में उसको 150 कैसे तब्दील करेंगे? क्या तब्दील कर भी लेंगे तो आपके मेंस की तैयारी है आपकी, भले आपका प्रीलिम्स हो जाए, क्या कर लेंगे आप? इसलिए व्यवहारिकता को समझिए। हर हमेशा जब भी कोई परीक्षा आता है तो एकाध दो रिजल्ट अपवाद होता है दोस्तों, वो उदाहरण है तभी हम उसको देते हैं। अगर सब ऐसा पास करने लगे कि फार्म निकला दिया और हो गया, हमारे यहाँ से ही तो 2017 में प्रीति पटेल वैसे ही पास की थी कि फार्म निकलने के बाद आई थी मेरे पास, पीटी मेंस इंटरव्यू सब हो गया, मामलतदार हो गई। 425 मार्क मेंस में था, गर्ल्स होने के बावजूद रिटर्न एग्जाम में। लेकिन वहीं आरजू थी, अक्षर व्यास था, मातंग था, लंबी तैयारी का घोड़ा था, सब दो दो तीन तीन साल से पढ़े पढ़ रहा था। तो एक अपवाद होता है और बाकी क्या होता है, जो धारा है। तो ध्यान रखिएगा, हमारी बात अभी हो सकता है कि आपको कड़वी लगे, लेकिन अप्रैल में आप स्वयं आके कह देंगे कि सर आपने सही कहा था। जो नए हैं उनकी बात कर रहे हैं, जो फार्म भरने के बाद जो है एकदम ताल ठोक रहे हैं कि मैं कर ही जाऊंगा, उनकी बात मैं कर रहा हूं। हाँ, एक दो लोग जो पीआई दिए, अगर वो 120 122 पहुंचे हुए हैं, वो एक बार जो है प्रयास कर सकते हैं, 60 वाला नहीं पहुंच पाइएगा। और मेरा बात कड़वा लगता है, हम डायरेक्ट बोलते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि पहले बैठकर पढ़ना होगा अगर आप क्लास वन टू में जाना चाहते हैं, और नहीं तो पढ़ना छोड़कर दौड़ना होगा अगर पीएसआई में जाना चाहते हैं तो, या कांस्टेबल बनना चाहते हैं तो। अब फिक्स कर दिया सरकार कि दौड़ना है कि पढ़ना है, बीच में नहीं रहना है, या तो दौड़ना है और या तो पढ़ना है, ठीक ना। तो ध्यान रखिएगा। अब जरा आगे देखें 87, स्वतंत्र भारत में सरदार पटेल, પટેલને નીચેના પૈકી કયા મંત્રાલયો આપવામાં આવ્યા હતા? इस प्रश्न को मॉडर्न में भी रख सकते हैं और इस प्रश्न को इससे भी ज्यादा पॉलिटी में भी रख सकते हैं। तो हम पॉलिटी का भी व्याख्या लेके आएंगे ही, इसलिए कहीं भी एक जगह हमने रख दिया। एक गृह, બે સહાય અને પુનઃ વસાવટ, ત્રણ માહિતી અને પ્રસારણ, चौथा कृषि मंत्रालय। देखिए कृषि मंत्रालय हम सभी जानते हैं कि राजेंद्र बाबू के पास में था, इंपॉर्टेंट तो याद रहेगा ना। ये जो है सी आंसर नहीं होगा, देख लीजिए। गृह और માહિતી અને પ્રસારણ मंत्रालय था, यानी कि बी और ए में आएगा आंसर। सहाय पुनः बसावट उनके पास नहीं था, आंसर होगा ए। अब लीजिए, स्वतंત્ર भारત में सरदार પટેલને ગૃહ માહિતી અને પ્રસારણ મંત્રાલય ફાળવવામાં આવ્યા। સ્વતંત્ર ભારતમાં ડોક્ટર રાજેન્દ્ર પ્રસાદે કૃષિ અને ખાદ્ય મંત્રાલય આપવામાં આવ્યું હતું। अब जो 89वां क्वेश्चन है, इस सेक्टर से UPSC में भी सवाल पूछा है और पीआई में भी पूछा है। जरा दोनों के स्तर को देखिएगा कि वहां तक पढ़ना पड़ेगा आपको। देखिए, બંગાળની કાયમી જમાબંધી સત્તરસો तिरानवे બાબતે નીચેના પૈકી કયા વિધાનો સાચા છે? ફર્સ્ટ, જમીન મહેસૂલ ભરવાની શરતે જમીનદારોને જમીનના માલિક તરીકે ગણાવવામાં આવ્યા। મહેસૂલ જમાબંધી કાયમી રીતે નિયત કરવામાં આવી। ભાડાના પચાસ પ્રતિશત રાજ્ય માંગણા તરીકે નિયત કરવામાં આવ્યો। એ ફક્ત એક અને બે, બી ફક્ત એક અને ત્રણ, સી ફક્ત બે અને ત્રણ, ડી એક બે અને ત્રણ। देखे, पढ़ाए थे ना, मिला ना। अरे भाई आसान वाला है, सब लोग पढ़ाया है, ये आप अकेले नहीं पढ़ाए हैं, बस यही प्रॉब्लम है। देखा मेरे किताब से आया ना, और रुकमाबाई का है ना आपके किताब से, जरा सोच के देखिएगा। इसलिए जो इजी प्रश्न होगा वो सबके किताब से होगा, भारी प्रश्न जिसका किताब पकड़ाए वो किताब बेस्ट हुआ। चलिए आगे देखें।
જમીનના કર ચૂકવાની શરત પર જમીનદારોની જમીનનો માલિકા માલિકપણાનો હક આપવામાં આવ્યો. મહેસૂલી જમાબંધી કાયમી રીતે નિયત કરવામાં આવી. સરકારનો હિસ્સા 89% था, 50% नहीं था, અને માલિકોનો ભાગ અગિયાર પ્રતિશત था। चलिए अब जरा स्तर देखिए कि यही प्रश्न UPSC में किस लेवल पे जाकर पूछे। भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। पहला, औरंग राजकोष का प्रभारी, बेनियन ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट, मिरासीदार राज का नामित राजस्वदाता। उपरोक्त में से कौन से कथन सही सुमेलित हैं? तो इसका आंसर बी है, दो और तीन, एक गलत है। देखिए जरा व्याख्या, जरा ये वाला क्वेश्चन गुजरात का तो बात ही नहीं करेंगे अभी। दिल्ली में जो सबसे ज्यादा बुक बिकता है ना, जरा उसका पढ़ के निकाल के दिखा दीजिए, अगर ये वहां से आया हो तो मान जाएंगे। अरे हम भी तो देखने के बाद इन चैलेंज किए होंगे, इसलिए कह रहे हैं कि ताकत नहीं है। आप जिस किताब को गाइड को पढ़ रहे हैं नहीं आएगा क्वेश्चन उसमें से, इस लेवल का क्वेश्चन नहीं फंसा। हाँ, अब ये नए एडिशन में इसको डाल देंगे, आपको लगेगा अरे इसमें से ही आया है। हमेशा कोई भी गाइड दिल्ली से छपा है उसका ताकत वो है कि उसका जैसे 20 एडिशन खरीदे, 20 का पेपर मिला के देखिए कितना मिलता है। 21 के एडिशन से 20 का पेपर नहीं मिलाइएगा, वो तो सब डाल देगा उसमें वो। तो चलिए अब जरा देखें, औरंग यह एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ होता है वह स्थान जहां सामान बेचे जाने के पूर्व एकत्रित किया जाता है। यह शब्द तैयार माल के लिए एक कार्यशाला को संदर्भित करता है। हमने एक ऐसा जगह जहां की पहले बेचने के पहले इकट्ठा कर लेते हैं, फिर ले जाकर के जो है उसको बेचेंगे, गोदाम एक तरह समझिएगा। बेनियान यह संस्कृत और बंगला शब्द बानिक व्यापारी का अंग्रेजी रूप है। ये एंग्लो इंडियन समाज और मूल निवासी के मध्य ब्रोकर द्विभाषीय या एजेंट के रूप में काम करते थे। अंग्रेज जो माल बेचेगा इंडियन दुकानदार को तो उनको ना तो हिंदी आती थी, आ भारतीय दुकानदार को अंग्रेजी नहीं आती थी, तो ये दोनों के लिए द्विभाषीय का काम करते थे। ये ज्यादातर उच्च जाति के हिंदू थे, विशेषकर ब्राह्मण। चूंकि यूरोपीय व्यापारी स्थानीय भाषा, रीति रिवाज इत्यादि से अनभिज्ञ थे, इसलिए उन्हें इनकी आवश्यकता पड़ती थी। मिरासीदार दक्षिण भारत के तमिल क्षेत्र में पूरे गांव की भूमि पर अधिकार रखने वाला मिरासीदार कहलाता था। अक्सर ये ब्राह्मण या उच्च जाति के होते थे। रैयतवाड़ी बंदोबस्त के अंतर्गत सरकार ने मिरासीदार को भूमि के एकमात्र मालिक के रूप में मान्यता प्रदान की और किराएदारों के अधिकार को पूर्णतः खारिज कर दिया।
ये था लेवल। बंगाल का कायमी जमाबंदी बहुत पुराना हो गया भाई, अब वो सब क्वेश्चन नहीं है पूछने का, नहीं तो सबके किताब से लड़ने लगेगा, ज़्यादा क्लास थ्री वाला किताब से लड़ेगा, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब आगे देखें पीआई का सवाल। નીચેના પૈકી કોના સમય દરમિયાન ટીપુ સુલતાન સાથે ત્રીજું એંગ્લો મૈસૂર યુદ્ધ લડાયું હતું? बेहद बेहद आसान सवाल। A Warren Hastings, B Charles Cornwallis, C Robert Clive, D Wellesley. Charles Cornwallis. સત્તરસો નેવું ઈસવીમાં ટીપુ સુલતાન અને કોર્નવાલિસના વચ્ચે તૃતીય આંગ્લ મૈસૂર યુદ્ધની શરૂઆત થઈ. માર્ચ સત્તરસો એકાણુંમાં કોર્નવાલિસે શ્રીરંગપટ્ટનમ પર ઘેરો નાખ્યો. માર્ચ સત્તરસો બેરાણુંમાં ટીપુ સુલતાન અને કોર્નવાલિસની વચ્ચે શ્રીરંગપટ્ટનમની સંધિ થઈ, જેમાં ટીપુને પોતાનું અડધું રાજ અંગ્રેજ અને તેમના મિત્રોના આપી દેવી હતી. ये एक सवाल जो आपका सिलेबस गवर्नर जनरल और वायसराय टॉपिक है उससे हुआ। इसी पर कॉर्नवालिस ने कहा था कि मैं अपने शत्रुओं को पंगा कर, पंगु कर दिया, परंतु अपने मित्रों को पंगु नहीं होने दिया। देखिए जरा, इसी गवर्नर जनरल पर वेलेजली का एक सवाल, वहां कॉर्नवालिस था, यहां आईएएस में वेलेजली पर पूछा है। वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ऐसा करने के लिए कहा था। वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहिए था। ये वेलेजली प्राच्य ज्ञान देगा, इसलिए बी छोड़ देना है। वह विलियम कैरी और उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहता था। ये बी और सी तो बिल्कुल नहीं होगा। वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहता था। यही डी है आंसर। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 10 जुलाई 1800 को कलकत्ता में वेलेजली द्वारा। इस कॉलेज के संस्थापक फर्स्ट मार्क्विस वेलेजली एवं रिचर्ड वेलेजली थे। इस महाविद्यालय में हजारों पुस्तकों का अनुवाद बंगाली, हिंदी, संस्कृत, अरबी, फारसी, उर्दू भाषा से अंग्रेजी में किया गया। इस कॉलेज की स्थापना का उद्देश्य ब्रिटिश अधिकारियों को भारतीय भाषाओं में शिक्षित करना था। इस कॉलेज ने ब्रिटिश भारतीयों को, अधिकारियों को भारतीय भाषाओं में प्रशिक्षित करने का कार्य किया। और पहला एक क्यों गलत है वो लास्ट सुनिए। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कलकत्ता में प्रशिक्षण कॉलेज खोलने का कभी समर्थन नहीं किया था। उनको लगता था कि ये झूठ मूठ का मेरे ऊपर एक बर्डन है।
ये दोनों का लेवल था। अब ई वाला क्वेश्चन वेलेजली का सबके किताब से लड़ेगा। अरे मैं भी एक किताब हिंदी में लिखा हूं 600 पन्ने का, उससे भी लड़ेगा, गारंटी है। आइए दो सौ बेरासी क्वेश्चन, ભારતમાં શુદ્ધિ આંદોલનની શરૂઆત કોણે કરી? રાજા રામ મોહન રાય, દયાનંદ સરસ્વતી, કેશવચંદ્ર સેન અને રામકૃષ્ણ પરમહંસ। बेहद आसान सवाल, दयाराम सरस्वती, दયાનંદ સરસ્વતી। સ્વામી દયાનંદ સરસ્વતીના નેતૃત્વમાં આર્ય સમાજે શુદ્ધિ આંદોલનની શરૂઆત કરી। આના હેઠળ લોકોને બીજા ધર્મોથી હિન્દુ ધર્મમાં લાવવાનો પ્રયાસ કર્યો। સાઠ હજાર મલકાને રાજપૂત અને તેમને હિન્દુઓને જેમને મપ્પિલા વિદ્રોહના દરમિયાન અથવા ભારત વિભાજનના દરમિયાન જબરદસ્તી મુસલમાન બનાવવામાં આવ્યા હતા, પુનઃ હિન્દુ ધર્મના કરવાની તક મળી। मलकाने राजपूत साठ हजार थे, वो राजपूत थे, इस्लाम स्वीकार कर लिए थे, उसको शुद्धि आंदोलन के तहत हिंदू धर्म में लाया गया। मोपिला विद्रोह के समय जिन हिंदुओं को मुस्लिम बनाया गया उनको लाया गया, और भारत विभाजन के समय जिनको किया गया उनको जो है हिंदू बनाया गया। अब देख लीजिए जिस तरह से वह एक सोशल रिलीजियस रिफॉर्म चैप्टर का नाम होता है, सामाजिक धार्मिक सुधार, तो वह एक धार्मिक सुधार था। तो यहां लीजिए अब सामाजिक सुधार का सवाल UPSC में। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका विटाल विध्वंसक किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? गोपाल बाबा वलंगकर, ज्योतिबा फूले, मोहनदास करमचंद गांधी, भीमराव रामजी अंबेडकर। अब जरा बताइए कि ये सवाल अगर कोई क्लेम करे फुल दिल्ली से तो मान जाएंगे। गो, गोपाल बाबा वलंगकर का जन्म 1840 में महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में महाड़ के समीप रावदुल गांव में महार जाति में हुआ था। 1886 ईस्वी में सेना में सेवा करने के बाद दापोली में वे बस गए और ज्योति राव फूले से वो प्रभावित हुए। 1859 में इन्हें महाड़ के स्थानीय तालुका बोर्ड में नियुक्त किया गया। इन्होंने ज्योतिराव फूले के इस सिद्धांत को आगे बढ़ाया कि भारत के अस्पृश्य लोग स्वदेशी निवासी थे और ब्राह्मण भारत पर आक्रमण किए थे। इस चीज को जो है ये आगे बढ़ाया। इन्होंने दावा किया कि दक्षिण के उच्च जाति के लोग ऑस्ट्रेलियाई सेमेटिक, गैर आर्यन और अफ्रीकी हैं, यानी ये विदेशी हैं, इनका ये कहना था। 1888 में इन्होंने विटाल विध्वंसक, डिस्ट्रॉयर ऑफ ब्राह्मणिकल और सेरेमोनियल पॉल्यूशन नामक पुस्तक की रचना की।
इन्होंने मराठी भाषा के अखबार सुधारक और दीनबंधु के लिए भी लेख लिखे हैं। कितना किताब है जो गो-, बाबा गोपाल दास के बारे में लिखे हो। अब आइए पीआई का 283वां सवाल सबके किताब से आया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेसના કયા અધિવેશનના પ્રમુખ સરદાર વલ્લભભાઈ પટેલ હતા? ए लाहौर 1930, बी कराची 1931, सी नागपुर 1932, डी मुंबई 1934। तो लीजिए सबका 1930 के लाहौर अधिवेशन के जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे, 1931 के कराची के वल्लभ भाई पटेल थे, 1932 के नागपुर के मदन मोहन मालवीय थे और 1934 के मुंबई अधिवेशन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष थे। अब अगला सवाल, पहले ही बोले हैं कि वहां 9 है और यहां 15 है। નીચેના પૈકી કયો કાલક્રમ સાચો છે? પ્રથમ ગોલમેજી પરિષદ, દાંડી કૂચ, ગાંધી ઇરવિન કરાર, કૌમી ચુકાદાની જાહેરાત. પ્રથમ ગોલમેજ પરિષદ, કૌમી ચુકાદાની જાહેરાત, દાંડી કૂચ, ગાંધી ઇરવિન કરાર. દાંડી કૂચ, પ્રથમ ગોલમેજી પરિષદ, ગાંધી ઇરવિન કરાર, કૌમી ચુકાદાની જાહેરાત. પ્રથમ ગોલમેજી પરિષદ, દાંડી કૂચ, કૌમી ચુકાદાની જાહેરાત, ગાંધી ઇરવિન કરાર. हम ए में ही रहेंगे क्योंकि हमें मालूम है कि सबका ईयर देख लीजिए। પ્રથમ ગોલમેજી પરિષદ 12 નવંબર 1930 થી 13 जनवरी 1931। दांडी कूच 12 मार्च 1930 થી 6 अप्रैल 1930। गांधी इरविन करार 5 मार्च 1931 અને अनाउंसमेंट ऑफ कम्युनल अवार्ड 16 अगस्त 1932। दांडी कूच ही जो है वो पहला इसमें से होना चाहिए। देखिए ये 1930 की घटना है। अब आइए નીચેના પૈકી કયો બનાવ સૌથી પહેલે બન્યો હતો? ચૌરી ચૌરા બનાવ, કાકોરી બનાવ, રોલેટ સત્યાગ્રહ, બારડોલી સત્યાગ્રહ। तो हम तो रोलेट में ही जाएंगे क्योंकि ये एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है। चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922, काकोरी षड्यंत्र 9 अगस्त 1925, रोलेट सत्याग्रह 18 मार्च 1919 और बारडोली सत्याग्रह फरवरी 1928। देख लीजिए 1919 हमेशा सबसे पहले होगा। अब आइए 296, ઓગણીસો અઢારમાં શરૂ થયેલ મજૂર સંઘ નિયમિત સભ્યપદ અને લવાજમ સાથેનો પ્રથમ મજૂર સંઘ હતો। A Madras, B Mumbai, C Calcutta, D Madurai. Madras है। ये सब इजी सवाल है, ये सबके किताब से है। પ્રથમ સ્પષ્ટ રૂપથી રજિસ્ટર્ડ ટ્રેડ યુનિયન વીપી વાડિયા દ્વારા સ્થાપિત મદ્રાસ મજૂર સંઘ છે અને ઓગણીસો વીસમાં ઓલ ઇન્ડિયા ટ્રેડ યુનિયન કોંગ્રેસે સ્થાપી હતી।
अब सोशल रिफॉर्म से यहाँ दो सवाल है क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन है। સત્યશોધક સમાજની સ્થાપના મહારાષ્ટ્રમાં અઢારસો તેહત્તરમાં ડેશ દ્વારા થઈ હતી। બી આર આંબેડકર, જ્યોતિબા ફૂલે, બાલ ગંગાધર તિલક, સાવરકર। તો ચોવીસ સપ્ટેમ્બર અઢારસો તેહત્તરમાં જ્યોતિબા ફૂલે સત્યશોધક સમાજની સ્થાપના કરી। તેમણે અઢારસો બહત્તરમાં ગુલામગીરી નામની પુસ્તકની રચના કરી। તેમનો મુખ્ય ઉદ્દેશ પછાત જાતિઓને તેમના અધિકાર માટે જાગૃત કરવાનો। આઈએ ટુ નાઇન્ટી એટ। સાલબાઈની સંધિ સત્તરસો બેરાસીમાં ડેશ અને અંગ્રેજો વચ્ચે થઈ। इस पर कोई अगर आके धांगड़ा और डिस्को डांस करने लगे, देखो हमने पढ़ाया था मेरे, अरे तो ये भी नहीं पढ़ाओगे डूब भरो चुल्लू भर पानी में। इसीलिए ऐसे ही प्रश्न फंसे हैं, समझ गए। इस पे डिस्को डांस नहीं करने का है कि नहीं नहीं मेरे में से आ गया, अरे जुओ क्लास थ्री में थी आ भी गया। अरे ये क्वेश्चन एक आध दो इजी था जिस कारण से आप में से आया। તો સાલબાઈની સંધિ સત્તરસો બેરાસીમાં ડેશ અને ડેશ વચ્ચે શીખ, ગુરખા, મરાઠા, નિજામ, મરાઠા है। પ્રથમ આંગ્લ મૈસૂર યુદ્ધ, મરાઠા યુદ્ધ સત્તરસો પચહત્તરથી સત્તરસો બેરાસી ઈસવી સુધી ચાલ્યું અને સત્તર મે સત્તરસો બેરાસીમાં સાલબાઈની સંધિની સાથે સમાપ્ત થયું। આ સંધિની પુષ્ટિ અંગ્રેજોની તરફથી વોરેન હેસ્ટિંગ્સ અને મરાઠાઓની તરફથી નાના ફડણવીસે કર્યું। કંપનીએ માધવ નારાયણ રાવને પેશવાની માન્યતા આપી અને બંને બાજુની બંનેની પોતાની જીતેલા ક્ષેત્રો પાછા કરી આપવામાં આવ્યા। अब मैच नहीं कर रहा है, लेकिन अब जो इसमें अलग से पूछा वो तो बताना पड़ेगा आईएएस में। तो एक नील विद्रोह से क्वेश्चन है, निम्न में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ? ए, नील उत्पादकों के अत्याचारी आचरण के प्रति काश्तकारों का विरोध, नई खोजों के कारण विश्व बाजार में इसका अलाभकर होना, यही है। नील की खेती का राष्ट्रीय नेताओं द्वारा विरोध किया जाना और उत्पादकों के ऊपर सरकार का नियंत्रण। इसका आंसर है बी, कि भारत में बीसवीं सदी के आरंभ में नील की खेती के ह्रास का मुख्य कारण था उन्नीसवीं शताब्दी में सिंथेटिक डाई का प्रयोग। वो ज़्यादा लंबा समय तक कलर उसका रहता था, इस कारण से जो है लोग छोड़ दिए। एक और क्वेश्चन यहाँ आया है, देख लीजिए, अठारह सौ सत्तावन के बाद जो आदिवासी विद्रोह हुआ था वहां से क्वेश्चन है कि भारत के इतिहास के संदर्भ में उलगुलान अथवा महान उपद्रव निम्न में से किस घटना का विवरण था?
अठारह के विद्रोह का, 1921 के मोपिला विद्रोह का, अठारह के नील विद्रोह का और 1899 से 1900 के बिरसा मुंडा के विद्रोह का। तो ये डी है, पहले समझिएगा उलगुलान का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। उलगुलान एटले सुंग तो होता है ग्रेट ट्यूमुल्ट, बृहद हलन चलन संथाली भाषा में। इस विद्रोह का नेतृत्व 1899 से 1900 में बिरसा मुंडा ने किया था। बिरसा मुंडा का जन्म 15 नवंबर 1875 ईस्वी में मुंडा जनजाति में हुआ था। इन्हें धरती का अब्बा या पृथ्वी का पिता के रूप में जाना जाता है। इनका नारा था संथाली भाषा में, अबुआ राज सेटर जान महारानी राज टुंडू जान। अबुआ राज सेटर जान महारानी राज टुंडू जान। हम लोगों के बगल में ही संथाल, हम लोग जंगल के किनारे रहते हैं तो संथाल जाति के लोग हैं ट्राइबल में, तो हम लोग अच्छे से समझ पाते हैं कि क्या कह रहे हैं। वो कहते हैं रानी का राज समाप्त हो जाए और हमारा राज स्थापित हो जाए। 9 जून 1900 को इनकी मृत्यु हो गई। आईएएस में एक और सवाल इन चैप्टरों से नहीं मिलता है, अलग है। निम्न में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए थे। भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनें का बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ था। देश के अनेक भागों में रेलवे लाइन बिछाई गई थी और ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था। ये है इसका आंसर। दस्तकारी उद्योग हमारा नष्ट हो गया, यही था 19वीं शताब्दी का। एक और क्वेश्चन आईएएस में देखिए अलग पूछा है। स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। जब दुकान पे जाइए दिल्ली वाला किताब खरीदने तो उसमें पलट के देखिए कि देशेर कथा है क्या, पसीना बाहर हो जाएगा उन गाइडों को वहां तक पहुंचने में। तो इन पुस्तक ने औपनिवेशिक राज द्वारा मस्तिष्क की सम्मोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों और लोकगीतों को प्रेरित किया। देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? आंसर है डी, तीनों ही सही है। सखाराम गणेश देउस्कर ने 1904 में बंगला भाषा में देशेर कथा, देश की बात नामक पुस्तक की रचना की।
देउस्कर ने देश में स्वाधीनता की चेतना जागरण और विकास के लिए की थी। इन्होंने कांग्रेस द्वारा संचालित स्वाधीनता आंदोलन का समर्थन किया, परंतु उसके रीति रिवाज की आलोचना की। राजनीति में देउस्कर बाल गंगाधर तिलक को अपना गुरु माने। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों और लोकगीतों को प्रेरित किया। इनके द्वारा लिखे गए अन्य प्रमुख ग्रंथ महामती रानाडे, झांसी राजकुमार, मैंने लक्ष्मीबाई को ये राजकुमार कह रही हैं, कह रहे हैं, बाजीराव, आनंदीबाई, शिवाजीर महत्व। देशेर कथा एक बंगाली दैनिक अखबार है जो त्रिपुरा के अगरतला से प्रकाशित होता है। क्यों पूछा ये क्वेश्चन? इसलिए कि इस नाम से एक अखबार भी छपता है। इसकी स्थापना 1979 में की गई थी। इसके संपादक समीर पॉल हैं। 1 अक्टूबर 2018 को press and registration on book act 1867 के अंतर्गत इस पर बैन लगा दिया गया था। गवर्नमेंट के द्वारा इस अखबार को 2018 में बैन लगा दिया। 11 अक्टूबर 2018 से इसको पुनः प्रकाशित किया जा रहा है। कोर्ट जो है उस बैन को हटा दिया तो उसके बाद ये फिर से प्रकाशित हो रहा है, इसलिए ये कंट्रोवर्शियल था, इसलिए ये क्वेश्चन यहाँ पे इतिहास में पूछा। तो दोस्तों आईएएस के जो जो प्रश्न हमने बताए जरा वो मिला लीजिएगा कि क्या है गाइडों में कि ये वाला पढ़ लेना प्रकाशन, ये वाला पढ़ लेना प्रकाशन उसमें है तो जरूर पढ़िए। नाम ही लेके बोल देते हैं कि अगर स्पेक्ट्रम के अंदर वो है तो जरूर पढ़िए, हम तो तथ्य के साथ बात कर रहे हैं, नहीं है तो नहीं पढ़िए। और यहां अगर कोई उस किताब को ट्रांसलेट करके कहे कि मैं उसको किया हूं तो बड़बड़ घोड़ी भांसल जाए निर्गिद्दी कहे कितना पानी। हमको स्पेशलाइज होके पढ़ना पड़ेगा। हाँ, स्पेक्ट्रम से कई सवाल लड़े भी हैं, ऐसा भी नहीं है, लेकिन इस स्तर का सवाल नहीं लड़ेगा किसी भी किताब से। उसके लिए आपको टेक्स्ट बुक ही पढ़ना पड़ेगा। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग। अब अगला इसी तरह का जोड़ करके व्याख्यात्मक हल लेकर के आएंगे आपको। तो मिलते हैं दोस्तों अगले क्लास में। जय हिंद, जय भारत।
Audio Jungle. Audio Jungle.